Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों आज एक टॉपिक हम उस टॉपिक पर आज हम चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है ISBN। ISBN एक ऐसा टॉपिक है जो हमेशा हर कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। चाहे आप बीलिप लेवल की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप एमलिप लेवल की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप यूजीसी एनटीए एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप एन किसी भी स्टेट का सेट एग्जाम दे रहे हो LIBRARY SCIENCE का, हर कंपटीशन एग्जाम में एक सवाल इस टॉपिक में से 100% पूछा जाता है। तो ISBN जो है, कोई भी प्रकार का अगर आप कंपटीशन दे रहे हो तो कोई भी पेपर आप उठा के देख लेना, एक सवाल ISBN का जरूर पूछा जाता है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं। आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ISBN, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर। ठीक है दोस्तों, और जो भी इस क्लास को देख रहे हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में आपको जो है हर टॉपिक या फिर कह सकते हैं LIBRARY SCIENCE की हर छोटी-मोटी अपडेट आपको मिलती रहेगी दोस्तों। तो आइए हम शुरुआत करते हैं दोस्तों। आज का जो टॉपिक है ISBN। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं उनसे कहना चाहता हूं कि आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस टेलीग्राम चैनल का नाम है OSI for LIBRARY SCIENCE। ये हमारा जो क्या है दोस्तों टेलीग्राम चैनल है। आप इस टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए, ठीक है ना। इस टेलीग्राम चैनल पे ये यहाँ पर करीबन ऑल ओवर इंडिया के 15,000 प्लस LIBRARY SCIENCE के बच्चे जुड़े हुए हैं और इस टेलीग्राम चैनल पर LIBRARY SCIENCE से जुड़ी हर छोटी से छोटी न्यूज, हर छोटी से छोटी अपडेट आपको हमेशा डेली जो है इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलती रहेगी। और जल्द हम जो है इसके अंदर जो है टेलीग्राम चैनल पर क्विज, bihar librarian की जो क्विज है, क्विज भी हम शुरू करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप इसका जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, वहां से आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो eight nine four nine double nine two three six one. ठीक है दोस्तों, ये नंबर आप परमानेंटली सेव कर लीजिए। Any kind of problem related to the application, कोई भी एप्लीकेशन से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं।
अब आज अपना टॉपिक शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है ISBN। और ISBN एक ऐसा टॉपिक है जो हर छोटे से एग्जाम से लगाकर यूजीसी एनटीए नेट तक इस टॉपिक में से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं भाई अपना जो टॉपिक है जिसका नाम है ISBN, ठीक है। तो अब ISBN जो टॉपिक अपन शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहला सवाल आपके ध्यान रखना एग्जाम में यही आएगा कि ISBN की फुल फॉर्म क्या होती है। क्या होती है भाई? फुल फॉर्म, ठीक है ना। ISBN की फुल फॉर्म क्या होती है तो ध्यान रखना है, आई का मतलब क्या हो गया इंटरनेशनल, एस का मतलब क्या हो गया स्टैंडर्ड, बी से क्या हो गया बुक, और एन से क्या हो गया नंबर। ये सवाल बहुत ज्यादा परीक्षा के अंदर प्रीवियस ईयर के अंदर पूछा भी गया है कि what is the full form of ISBN। तो ISBN की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर। और कई बार आपको ध्यान रखना कंफ्यूज जो है ऑप्शन में कंफ्यूज करने के लिए ध्यान रखना इंटरनेशनल की जगह इंडियन भी दे देते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि इंडियन ऑप्शन भी होगा इंटरनेशनल भी होगा। तो ध्यान रखना ISBN में आई का मतलब इंटरनेशनल होता है। क्या होता है दोस्तों? इंटरनेशनल होता है। और एक ध्यान रखना स्टैंडर्ड की जगह वहां पर स्पेशल या स्पेसिफिक भी देते हैं, तो आपको ऑप्शन पे अच्छी तरीके से ध्यान रखना। तो, तो इसमें यह ध्यान रखना है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर होगा ISBN की फुल फॉर्म। एक सवाल तो आपका ये बन गया। अब एक चीज ध्यान रखना है कि एक छोटा सा सवाल होता है कि ISBN होता क्या। देखिए ISBN एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। आइडेंटिफिकेशन नंबर का मतलब होता है पहचान संख्या होती है which is given to a book, जो एक किताब को दी जाती है। किताब को पहचानने का एक जो संख्या होती है, जो नंबर होती है, वो ISBN होते हैं। तो शॉर्ट में हम यही कह सकते हैं कि ISBN, sorry, ISBN is an identification number which is given to a book. एक पहचान संख्या होती है जो एक किताब को दी जाती है। और ISBN हमेशा ध्यान रखना किताब के पीछे जो है दिया जाता है, ISBN number हमेशा किताब के जो पीछे वाला जो भाग है, ठीक है ना, जो पीछे वाला जो भाग है वहां पर ISBN संख्या दी जाती है। आगे देखिए, ISBN एक अद्वितीय मशीन पठनीय पहचान संख्या है जो किसी भी पुस्तक को स्पष्ट रूप से चिन्हित करती है। तो ध्यान रखना आपको ISBN नंबर किसको दिया जाता है, तो ISBN नंबर दिया जाता है किताब को। ये आपका दूसरा सवाल बन गया और ISBN की जो फुल फॉर्म है ये पहला सवाल बन गया। तो ISBN एक अद्वितीय मशीन पठनीय पहचान संख्या है जो किसी भी पुस्तक को स्पष्ट रूप से चिन्हित करती है। यह संख्या ISO मानक 2108 में परिभाषित है।
ये तीसरा सवाल आपको यहाँ पर बन गया, ठीक है ना। तो वहां पर पूछा जाता है कि जो ISBN नंबर है इसका जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है। तो ISBN का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है, 2108। इसका भी सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। तो ISBN international standard book number is a unique machine readable identification number which marks any book unmistakably. This number is defined in ISO standard इक्कीस जीरो एट, one twenty one zero eight, इक्कीस जीरो आठ पर ये एक क्या है, ये IS है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, जिसको हिंदी में कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय मानक भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानक भी कहते हैं। और खुशी की बात यह है दोस्तों आप सबके लिए कि जो हमारा जो कंटेंट है, जो हमारा जो कंटेंट है, हमारा जो ऐप है ऑनलाइन स्कूल इंडिया, उस एप्लीकेशन में जो हमारा कंटेंट है, इस बार हम पूरा जो कंटेंट है बाइलिंगुअल दे रहे हैं। बाइलिंगुअल का मतलब होता है जो है हिंदी में भी दे रहे हैं और इंग्लिश में भी दे रहे हैं। जो विद्यार्थी हिंदी मीडियम से हैं वो आप आराम से हिंदी मीडियम में कंटेंट लिखिए, और जो विद्यार्थी इंग्लिश मीडियम में वो इंग्लिश मीडियम में कंटेंट लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोनों बाइलिंगुअल में कंटेंट उपलब्ध करा रहे हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। फिर इस टॉपिक के बाद जो है हम इस टॉपिक को अच्छी तरीके से समझना, अच्छी तरीके से इसको देखना। जैसे ये टॉपिक खत्म होगा इसके पीछे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम एनालिसिस करेंगे जिसका आंसर आप सभी को देना है। तो इसलिए पहले आप मेरे साथ इस थ्योरी को पढ़िए। थ्योरी जब आपको समझ में आ जाएगी तो आप आराम से हर क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। तो इसके बाद में, इस टॉपिक के बाद में करीबन 20 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। इसलिए मेरे साथ साथ जो है आप इस टॉपिक को अच्छी तरीके से समझिए। तो पहला सवाल क्या बनेगा कि ISBN, ध्यान दीजिए, पहला सवाल बनेगा ISBN की फुल फॉर्म क्या होती है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर। दूसरा सवाल क्या बनेगा, ISBN किसको दिया जाता है, किताब को दिया जाता है, बुक को दिया जाता है। और तीसरा सवाल क्या बनेगा कि ISO का जो अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या होता है, आई जो है ISBN का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या होता है, 2108। क्या होता है दोस्तों, 2108 जो है ISBN का अंतर्राष्ट्रीय मानक, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड होता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि आगे ISBN की परिभाषा क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय रूप से सहमत संख्या जो पुस्तक को दी जाती है उसे ISBN कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपका चौथा सवाल बन गया। तो ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा गया था कई जगह कि the internationally agreed number which is given to book is called as ISBN। एक अंतर्राष्ट्रीय नंबर जो एक किताब को दिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, ISBN कहते हैं। क्या कहते हैं, ISBN कहते हैं।
अब देखिए, अब ISBN की शुरुआत कहां से हुई? सबसे पहले पूरे वर्ल्ड में किसने प्रयास किया था और किसने सोचा था कि हर किताब के पीछे एक ISBN नंबर होना चाहिए, ठीक है ना। उस समय ISBN में कितने अंक थे, कितने भाग थे, उसके बारे में हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि nine digit standard book number ISBN number, क्या कहते हैं उसको, SBN number code उन्नीस सौ छियासठ में गॉर्डन फोस्टर द्वारा बनाया गया था। तो सबसे पहले 1966 में, ध्यान रखना, सबसे पहले 1966 में एक व्यक्ति था जिसका नाम क्या है भाई, जो है पूरा नाम है फेडरिक, फेडरिक गॉर्डन फोस्टर। क्या नाम है? Frederick Gordon Foster. इस व्यक्ति ने सबसे पहले जो ध्यान रखना है एक SBN नंबर, SBN नंबर का मतलब होता है स्टैंडर्ड बुक नंबर कोड को उन्होंने क्रिएट किया था। और वो कितने डिजिट का था? नाइन डिजिट का था। तो सबसे पहले जो है फेडरिक गॉर्डन फोस्टर, और फेडरिक गॉर्डन फोस्टर कौन था? वो एक प्रोफेसर थे। कहाँ थे? प्रोफेसर थे, ध्यान रखना, वो एक प्रोफेसर थे एक ट्रिनिटी कॉलेज, ध्यान रखना, एक जो है ट्रिनिटी कॉलेज है आयरलैंड के अंदर। कहाँ पर है भाई? आयरलैंड के अंदर जो एक ट्रिनिटी कॉलेज है वहां पर वो एक प्रोफेसर थे। कौन है भाई प्रोफेसर? Gordon Foster. तो Gordon Foster was a professor in Trinity College Ireland. Trinity College Ireland के अंदर वो प्रोफेसर थे। उन्होंने सबसे पहले एक नौ डिजिट का जो है SBN कोड क्रिएट किया था। तो सबसे पहले ISBN का नाम क्या था? स्टैंडर्ड बुक नंबर था। तो उन्होंने स्टैंडर्ड बुक नंबर, ध्यान दीजिए, स्टैंडर्ड बुक नंबर जो है standard book number SBN number को क्रिएट किया था। तो सवाल बन सकता है कि हु है, हु क्रिएटेड SBN नंबर, ठीक है ना, SBN नंबर किसने क्रिएट किया था? तो ध्यान रखना किसने क्रिएट किया था, वो क्रिएट किया था आपके गॉर्डन, गॉर्डन जो है गॉर्डन फोस्टर ने। किसने किया था? गॉर्डन फोस्टर ने किया था, ठीक है। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, डेविड विटेकर को ISBN का जनक माना जाता है। तो David Whittaker is regarded as a father of ISBN. David Whittaker को क्या कहा जाता है? ISBN का फादर कहा जाता है। तो चार सवाल हो गए, ये आपका जो पांचवा सवाल है और ये आपका छठा सवाल बन गया है यहाँ पर। तो सवाल बन सकता है कि who is called as a father of ISBN? ISBN father, ISBN का फादर किसे कहा जाता है? डेविड विटाकर को कहा जाता है। उन्होंने, उन्होंने का मतलब क्या हो गया, डेविड विटाकर ने उन्नीस सौ सड़सठ में यूनाइटेड किंगडम में SBN नंबर विकसित किया था।
तो सबसे पहले किसने क्रिएट किया था? गॉर्डन फोस्टर ने उन्नीस सौ छियासठ में आयरलैंड में किया था। एक साल बाद उन्नीस सौ सड़सठ में डेविड विटाकर, जिसे ISBN का फादर कहा जाता है, उन्होंने यूके में एसबीएन नंबर को विकसित किया था। तो he developed SBN standard book number in the United Kingdom in 1967। तो एक साल बाद यूके में भी डेविड विटा डेविड विटाकर नाम के व्यक्ति ने जो है SBN number standard book number को विकसित किया था। जबकि शुरुआत कहाँ से हुई थी? आयरलैंड के जो प्रोफेसर थे जिनका नाम है गॉर्डन फोस्टर, उन्होंने सबसे पहले एसबीएन नंबर को क्रिएट किया था। कहाँ पर भाई? आयरलैंड में। फिर एक साल बाद इंग्लैंड के अंदर एसबीएन नंबर को क्रिएट किया गया था। किसके द्वारा? डेविड विटाकर के द्वारा। और डेविड विटाकर को ISBN का फादर कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद एक साल बाद और उन्नीस सौ अड़सठ में एमरी कोल्टे, क्या नाम है दोस्तों? एमरी कोल्टे ने संयुक्त राज्य अमेरिका में एसबीएन स्टैंडर्ड बुक नंबर विकसित किया था। फिर एक साल बाद अमेरिका में कौन सा व्यक्ति था? एमरी कोल्टे। तो अमेरिका में एमरी कोल्टे ने एसबीएन नंबर को विकसित किया था। इन 1968 एमरी कोल्टे डेवलप्ड एसबीएन जो है इन द यूनाइटेड स्टेट. तो अमेरिका में ध्यान रखना एमरी कोल्टे ने एसबीएन नंबर को क्या किया था? डेवलप किया था। तो कहने का मतलब एसबीएन नंबर का जो विकास है सबसे पहले उन्नीस सौ छियासठ में गोल्डन फोस्टर के द्वारा आयरलैंड में शुरू किया। फिर एक साल बाद उन्नीस सौ सड़सठ में डेविड विटाकर जो यूनाइटेड किंगडम यूके के हैं, उन्होंने एसबीएन को शुरू किया और डेविड विटाकर को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ ISBN कहा जाता है। फिर बाद उसके बाद यूएस यूनाइटेड स्टेट्स में एक व्यक्ति का नाम है जिसका नाम है एमरी कोल्टे, उन्होंने स्टैंडर्ड बुक को विकसित किया था। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं आगे एसबीएन को, वेरी इंपॉर्टेंट। एसबीएन को उन्नीस सौ सत्तर में आईएसओ द्वारा, आईएसओ की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। तो ये ध्यान रखना, आईएसओ की फुल फॉर्म याद करना, आई का मतलब इंटरनेशनल, अब एस, आई के बाद एस आता है, लेकिन पहले क्या आएगा? ओ से ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, ध्यान रखना। तो ISBN को उन्नीस सौ सत्तर में आईएसओ द्वारा पेश किया गया था और उसे अंतर्राष्ट्रीय मानक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आईएसओ 2108 के रूप में प्रकाशित किया गया था। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर तीन सवाल बनते हैं। पहला सवाल क्या बनेगा?
कि ISBN को इंट्रोड्यूस किया गया था। तो ISBN को इंट्रोड्यूस किसके द्वारा किया गया था? ISO के द्वारा। किसके द्वारा भाई? ISO के द्वारा। और अगला सवाल क्या बनेगा कि ISO की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ISO की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। ध्यान रखना, ये ध्यान रखना, ISO की फुल फॉर्म क्या होती है? International organise organisation for standardisation. तो, तो पहला सवाल बन गया ISBN was introduced by, ISBN को इंट्रोड्यूस किया गया था ISO के द्वारा। दूसरा सवाल बनेगा कि ISO की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ISO की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। और तीसरा सवाल बनेगा कि ISBN को कब इंट्रोड्यूस किया गया था? तो ISBN को कब इंट्रोड्यूस किया गया था? 1970 में। कब इंट्रोड्यूस किया था? 1970 में किया गया था। तो ये तीन सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी इस क्लास को देख रहे हैं उन सभी से मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो ISBN है, एक सवाल हमेशा पुराने एक सवाल हमेशा कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना। इसलिए आप इस क्लास को अच्छी तरह से देखिए, साथ साथ जरूर इस कंटेंट को लिखते रहिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं कि आरंभ में, आरंभ में मतलब शुरुआत में ISBN में अंकों की संख्या कितनी थी? 10, ठीक है ना। ISBN में कितने डिजिट थे? 10 डिजिट थे। और भाग कितने थे? 4 भाग थे। लेकिन 1 जनवरी 2007 से ISBN में 13 डिजिट है और भाग कितने हैं भाई? 5 है, ठीक है ना भाई। तो कहने का मतलब ये है कि बिफोर, बिफोर फर्स्ट जनवरी 2007, ठीक है ना भाई, दो एक जनवरी 2007 से पहले ISBN में कितने डिजिट थे? 10 डिजिट थे। और भाग कितने थे भाई? 4 भाग थे, 4 पार्ट्स थे। लेकिन आफ्टर, लेकिन आफ्टर फर्स्ट जनवरी 2007, लेकिन 1 जनवरी 2007 से और वर्तमान तक, वर्तमान में अभी कितने हैं भाई ISBN में? 13 डिजिट है। कितने डिजिट है दोस्तों? 13 डिजिट है। एंड और उसके बाद भाग कितने हो गए? 5 पार्ट्स हो गए। कितने भाग हो गए भाई? 5 भाग हो गए थे। कितने भाग हो गए? 5 भाग हो गए थे, ठीक है। तो अगर सवाल पूछा जाता है कि वर्तमान में ISBN में कितने डिजिट है, कितने अंक है, तो वर्तमान में कितने अंक है दोस्तों? 13 अंक है। कितने हैं भाई? 13 अंक है। और 13 अंकों के भाग कितने हो गए? 5 भाग हो गए। कितने भाग हो गए दोस्तों? 5 भाग हो गए। तो एक तो सवाल ये बन गया आपका कि भाई वर्तमान में ISBN में कितने अंक हैं? 13 डिजिट्स होते हैं। और वर्तमान में ISBN में कितने भाग हैं? 5 भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं दोस्तों? 5 भाग होते हैं।
तो इनिशियली शुरुआत में ISBN had 10 digits and 4 parts, लेकिन जनवरी 2007 से पहले ISBN में 10 अंक और 4 भाग थे। But since 1 January 2007 ISBN has 13 digits and 5 parts. ISBN में 13 डिजिट और 5 भाग थे। ठीक है, अब हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं कि इसमें से एक सवाल हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है कि ISBN के भाग, तो ISBN के कितने भाग होते हैं? तो आपको पता है कि ISBN में 5 भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? 5 भाग। तो पहले भाग का नाम क्या है दोस्तों? EAN। और EAN की फुल फॉर्म होती है, ध्यान रखना, यूरोपियन आर्टिकल नंबर। कई बार परीक्षा में पूछी जा सकती है। तो आप सबको पता है कि ISBN के अंदर 5 भाग होते हैं। पहले भाग का नाम है फर्स्ट पार्ट, पहले भाग का नाम है EAN, दूसरे भाग का नाम है ग्रुप, तीसरे भाग का नाम है पब्लिशर, चौथे भाग का नाम है टाइटल और पांचवें भाग का नाम क्या है भाई? चेक डिजिट। क्या है भाई? Check digit. तो इसलिए अच्छी तरीके से याद रखना, लगातार आपको याद रखना कंटिन्यूसली। पहले भाग का नाम है EAN, EAN की फुल फॉर्म होती है यूरोपियन आर्टिकल नंबर। दूसरे भाग का नाम है ग्रुप, क्या नाम है दोस्तों? ग्रुप, ध्यान रखना। तीसरे भाग का क्या नाम है? पब्लिशर। क्या नाम है दोस्तों? तीसरे भाग का नाम है पब्लिशर, अच्छी तरीके से याद कर लेना। चौथे भाग का नाम है आपके टाइटल, चौथे भाग का नाम क्या है दोस्तों? टाइटल। और पांचवें भाग का नाम है आपके चेक डिजिट। क्या है? चेक डिजिट। क्या है दोस्तों? चेक डिजिट है, ध्यान रखना। ये 5 भाग होते हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल, ये ISBN नंबर होते हैं। ये देखिए आप ISBN नंबर हो गया आपके, अच्छी तरीके से समझ लेना। इसके अंदर 13 डिजिट होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13। तो ध्यान रखना है, शुरू के जो 3 डिजिट होते हैं वो क्या नंबर कहलाते हैं भाई? EN। तो ध्यान रखना EN में कितने डिजिट हो गए? 3 डिजिट हो गए। कितने हो गए? 3 डिजिट। तो EN में 3 डिजिट हो गए। अब देखिए आप ग्रुप, ग्रुप में कितने डिजिट होते हैं? ग्रुप में हो गया आपके 2 डिजिट हो गए। फिर उसके बाद पब्लिशर, पब्लिशर में 1 2 3 4, तो पब्लिशर में कितने डिजिट हो गए? 4 डिजिट हो गए। उसके बाद टाइटल, टाइटल में कितने डिजिट हो गए? 3 डिजिट हो गए। उसके बाद चेक डिजिट, चेक डिजिट में कितने डिजिट हो गए? 1 डिजिट हो गए। तो आप टोटल कर लीजिए, 3 और 2 5, 5 8 सौ, 5 और 4 9, 9 और 3 12 और 12 और 1 कितने हो गए? 13। तो ध्यान रखना ISBN के अंदर 13 डिजिट होते हैं। कितने डिजिट होते हैं? 13। जिसमें पहला भाग है EN, EN में हमेशा 3 डिजिट होते हैं, ग्रुप के अंदर हमेशा 2 डिजिट होते हैं, पब्लिशर में 4 डिजिट होते हैं, टाइटल में 3 डिजिट होते हैं और चेक में कितने होते हैं भाई? जो है 1 डिजिट होते हैं। तो ध्यान रखना ISBN में 5 भाग होते हैं और कहीं से भी सवाल पूछ लेते हैं भाई ISBN का दूसरे भाग का नाम क्या है?
ISBN के तीसरे भाग का नाम क्या है, ISBN के चौथे भाग का नाम क्या है। इसलिए कहीं से भी सवाल बन सकता है, इसलिए आपको इन पांचों भाग को अच्छी तरीके से याद रखना है। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए। अब एक चीज ध्यान रखना है कि ISBN के अंदर जो असाइनिंग एजेंसी है, ISBN असाइनिंग एजेंसी का मतलब है ISBN सौंपने वाली एजेंसी। अलग अलग देश के अंदर अलग अलग जो है एजेंसी के द्वारा ISBN नंबर दिए जाते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखना। तो अलग अलग कंट्री के अंदर अलग अलग एजेंसी के द्वारा ISBN नंबर दिए जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन यूएस की। यूएस का मतलब अमेरिका। अमेरिका में ISBN नंबर किसके द्वारा दिया जाता है? आर आर बाउकर के द्वारा। किसके द्वारा भाई? आर आर बाउकर के द्वारा ISBN नंबर दिए जाते हैं। दूसरा है भाई यू यूके। यूके का मतलब यूनाइटेड किंगडम। तो यूनाइटेड किंगडम के यूनाइटेड किंगडम में किसके द्वारा दिया जाता है? नियलसन बुक सर्विस के द्वारा दिया जाता है। और तीसरा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसका सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि भारत के अंदर किसके द्वारा ISBN नंबर दिया जाता है? तो भारत के अंदर राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी, ध्यान रखना, राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी के द्वारा दिया जाता है। और भारत में ISBN कब से दिया जा रहा है भाई? 1985। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। तो दो सवाल इंपॉर्टेंट ये बन गए हैं कि भारत में ISBN नंबर किसके द्वारा दिया जा रहा है? राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी के द्वारा। दूसरा सवाल है कब से शुरू हुआ था ISBN देना? तो शुरू कब से हुआ था? 1985, 1985 से ये शुरू हुआ था। और अमेरिका के अंदर किसके द्वारा? आर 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 बाउकर के द्वारा दिया जाता है। और दूसरी कौन सी एजेंसी है यूके में? तो यूके में ध्यान रखना है नेल्सन बुक सर्विस के द्वारा दिया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। अगला सवाल वेरी इंपॉर्टेंट कि आईएसओ द्वारा, किसके द्वारा दोस्तों? आईएसओ द्वारा नियुक्त अंतरराष्ट्रीय ISBN एजेंसी, ठीक है ना भाई, जो है पूरे इंटरनेशनल जो ISBN एजेंसी है जो लंदन में, यूनाइटेड किंगडम लंदन में स्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, international ISBN agency appointed by, क्या अंतरराष्ट्रीय ISBN की जो एजेंसी है वो किसके द्वारा अपॉइंट की गई? आईएसओ द्वारा। और which is located in London, जो कहाँ पर स्थित है भाई? लंदन में स्थित है। कहाँ पर है? लंदन में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, परीक्षा के अंदर पूछा जा सकता है कि ISBN के लिए, ISBN की जो इंटरनेशनल, ISBN के लिए जो इंटरनेशनल एजेंसी है वो कहाँ पर स्थित है? तो ISBN की जो इंटरनेशनल एजेंसी है वो ध्यान रखना है लंदन में स्थित है। कहाँ स्थित है भाई? लंदन में स्थित है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, फिर हम बात करते हैं ISBN के बारे में और भी बहुत सारी चीजें कि 10 अंकों का ISBN प्रारूप अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन मतलब ISO के द्वारा कि जो 10 डिजिट का जो, जो फॉर्मेट सबसे पहले, क्योंकि 2007 से पहले ISBN में कितने थे, 10 डिजिट ही थे, ठीक है ना। तो 10 डिजिट का जो फॉर्मेट है वो ISO द्वारा विकसित किया गया था और 1970 में अंतर्राष्ट्रीय मानक ISO 2108 के पहले संस्करण के रूप में स्वीकृत और प्रकाशित किया गया था। मतलब ISBN का जो फर्स्ट एडिशन है, ध्यान रखना, ISBN का जो फर्स्ट एडिशन है वो फर्स्ट एडिशन कब आया था, 1970 में आया था, जिसमें ISBN को 2108, ध्यान रखना 2108 ISO, ठीक है ना भाई, ISO 2108 के रूप में प्रकाशित किया गया था। तो ISBN का फर्स्ट एडिशन 1970 में आया था और ISBN को डेवलप किया गया था बाई बाई ISO। ISO का मतलब होता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। और इसके बाद मानक के दूसरे और तीसरा संस्करण 1978 और 1972 में सामने आए थे। तो ISBN का जो सेकंड एडिशन है, तो ये सेकंड एडिशन कब आया था, 1978 में आया था। और ISBN का जो ये थर्ड एडिशन है, और ISBN का थर्ड एडिशन कब आया था, उन्नीस सौ बानवे में आया था। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो 10 अंकों का ISBN format ISO के द्वारा 1970 में आया था और वो फर्स्ट एडिशन था, और दूसरा एडिशन 1978, तीसरा एडिशन उन्नीस सौ बानवे में था। तो the 10 digit ISBN format was developed by the International Organization for Standardization ISO and was approved and published in 1970। तो ISBN को अभी हमने पहले भी पढ़ा था, ISBN को पहली बार पब्लिश किया गया था 1970 में एज ए फर्स्ट एडिशन, प्रथम संस्करण के रूप में जो है ISO के द्वारा जो है पब्लिश किया गया था as the first edition of international standard ISO 2108 and subsequently the second and third edition of the standard came out in 1780, 17, 1978 and 1992 respectively, ठीक है ना। तो सितर, इठहत्तर और बानवे तीन एडिशन हो गए, ठीक है। 2005 में प्रकाशित ISO मानक 2108 का चौथा संस्करण, तो चौथा संस्करण कब आया था, 2005 में। देखो पहला तो आ गया 1970 में, दूसरा आ गया 1978 में, तीसरा आ गया उन्नीस सौ बानवे में और चौथा आ गया आपके 2005 में। तो चौथा एडिशन कब आया था? 2005 में आया था। और ISBN में 10 अंकों से 13 अंकों में परिवर्तित करना एक, एक बड़ा संशोधन लाया था। जब ISBN का चौथा एडिशन आया था 2005 में, तो उस समय जो है बहुत सारे लोगों ने बातचीत शुरू करने शुरू कर दिया था और एक संशोधन लाया था कि भाई ISBN में अब 10 अंक हैं, अब 10 से अब कितने होना चाहिए, 13 अंकों का ISBN होना चाहिए। फिर हालांकि 1 जनवरी 2007 से 13 अंकों के ISBN का आवंटन शुरू हुआ था। फिर 10 से 13 अंक, 13 अंकों का ISBN कब से बना था? 1 जनवरी 2007 से। और सभी मोनोग्राफी प्रकाशनों के लिए लागू ISBN मानक ISO 2108 का पांचवा और नवीनतम संस्करण 2017 में जारी किया गया था। तो ISBN का पांचवा एडिशन कब आया था? तो ISBN का पांचवा एडिशन आया था 2017 में। कब आया था? 2017 में आया था। और यही अभी वर्तमान में लेटेस्ट एडिशन है। सवाल बन सकता है परीक्षा के अंदर कि ISBN का लेटेस्ट एडिशन कौन सा है, कब आया था? तो ISBN का लेटेस्ट एडिशन पांचवा एडिशन है जो 2017 को जो है प्रकाशित हुआ था। The fourth edition of ISO standard 2108 published in 2005 brought a major revision of chart changing ISBN from 10 digit to uh, 13 digit, and however the allotment of 13 digit ISBN started since 1st January 2007. Seven. The fifth and the latest edition of ISBN standard ISO 2108 applicable to all <coughs> sorry applicable to all monographic publication has been released in 2017. तो दोस्तों जो भी इस क्लास को देख रहे हैं इसके अच्छी तरीके से आप नोट्स बनाइए, क्योंकि ध्यान रखना मैं आपको इस क्लास के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि सफलता के तीन आधार हैं। सबसे पहले आप बढ़िया सा नोट्स बनाइए। नोट्स बनाने के लिए मैं बार बार क्यों कर रहा हूँ, क्यों कह रहा हूँ, इसका कारण ये है कि अगर आपके रजिस्टर के अंदर एक बार अगर ISBN का प्रॉपर नोट्स बन गया, उसके बाद आपको भविष्य में नोट्स बनाने की जरूरत नहीं रहेगी। तो सफलता के तीन है, तीन जो है आधार है। पहले अच्छी तरीके से नोट्स बनाइए। नोट्स बनने के बाद आपके पास इतना ही जो है टाइम बचेगा कि आप उसका बार बार रिवीजन कीजिए। दूसरा स्टेप है रिवीजन करना। और तीसरा आधार है, जब आपके रिवीजन हो जाए तो इस टॉपिक के पीछे जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वो अभी हम करवाएंगे इस टॉपिक के पीछे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे, और वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे जो प्रीवियस ईयर के पेपर में भी आ चुके हैं, ताकि कम से कम आपको एक आइडिया लग जाता है कि जो टॉपिक मैं ये पढ़ रहा हूं इसमें से सवाल कैसे बनते हैं।
एक्चुअली क्या होता है कि 90% जो बच्चे होते हैं LIBRARY SCIENCE में, वो जो हमेशा डिस्टेंस एजुकेशन से उन्होंने डिप्लोमा डिग्री या मास्टर डिग्री की हुई होती है, लेकिन वो डिस्टेंस एजुकेशन से जो कोर्स करते हैं वो एक एकेडमिक कोर्स कहलाता है। लेकिन अब आप जो है एकेडमिक कोर्स करने के बाद या डिग्री डिप्लोमा या मास्टर डिग्री करने के बाद you have to face the competition exam. अब आपको एक कंपटीशन एग्जाम को फाइट करने वाले हो, तो कंपटीशन एग्जाम में किस तरीके से सवाल आते हैं ये जानना और समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ध्यान रखना, ISBN के ये पांच एडिशन है, इन पांचों एडिशन को अच्छी तरीके से याद कर लेना, कहीं से भी सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जा सकता है। ठीक है, तो मेरे साथ साथ आप नोट्स जरूर बनाइए। आप एक बार नोट्स बना के देखिए रजिस्टर में, आपको खुद को फील होने लगेगा कि भाई सर जो है, मैं आपका जो दोस्त सुमेर सिंह कछावा जो आप जो है, मैं आपको सही सलाह दे रहा हूँ, क्योंकि इसी पैटर्न के आधार पर ही मैंने LIBRARY SCIENCE में सफलता प्राप्त की, सफलता प्राप्त की है। KVS 2018 का मैंने, अ, इंटरव्यू भी दिया था। दो, 2019 में जो है अहमदाबाद हाई कोर्ट में असिस्टेंट librarian का इंटरव्यू दिया, जोधपुर एम्स का रिटन एग्जाम निकाला, बहुत सारे छोटे मोटे मैंने एग्जाम निकाले थे। लेकिन मेरे जो पढ़ने का जो तरीका था यही तरीका था, क्योंकि बार-बार नोट्स नहीं बनाए जाते हैं। जब प्रॉपर एक जगह अगर आपके नोट्स बन जाए, बन जाएंगे तो ध्यान रखना, नोट्स बनाने का फायदा क्या है कि अभी आपके पास टाइम है तो आप अच्छे तरीके से नोट्स बना सकते हो। मान लीजिए आपको पता चल गया कि आज से एक महीने के बाद आपका क्या है भाई, एग्जाम है, मेन एग्जाम है, तो आपके पास एक महीने के लिए आपको रिवीजन करने के लिए आपको इस नोट्स की जरूरत होगी। तो अगर प्रॉपर नोट्स अगर आपके रजिस्टर में लिखे हुए होंगे तो कम से कम एक महीने में एक टॉपिक को कम से कम आराम से छह बार रिवीजन कर सकते हैं। जब एक ही टॉपिक जब आपके सामने एक ही वर्ड, एक ही सन, एक ही ईयर, एक ही फुल फॉर्म जब आपके सामने पांच छह बार आएगी तो आपका जो है बिल्कुल कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। तो वो चीज एक बार तो आप रिवीजन करोगे तब आएगी, और वही चीज जब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो रिवीजन आएगी। तो एक बार जब रिवीजन करोगे, एक बार जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करोगे तो एक चीज आपके सामने दो बार आएगी। तो एक महीने में छह बार रिवीजन होता है तो छह इंटू बारह, छह इंटू दो, तो कितना मतलब बारह। तो वो चीज आपके सामने कम से कम एक महीने में एक ही चीज बारह बार आपके सामने दिखेगी, तो आराम से हर चीज आसानी से याद हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, यही सफलता का रास्ता है। और मैं आपको फिर से कह रहा हूं, मेरा मार्गदर्शन है, लेकिन मेहनत तो आपकी ही रहेगी। मेरा मार्गदर्शन, आपकी मेहनत, और उसके सामने आपकी सफलता जरूर मिलेगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए।
अब आईएसओ है क्या, तो ध्यान रखना आईएसओ की फुल फॉर्म में बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं। तो ध्यान रखना आई का मतलब क्या हो गया, इंटरनेशनल। क्या हो गया दोस्तों, आई का मतलब इंटरनेशनल। अब यहाँ पर एस आ रहा है, लेकिन पहले ध्यान रखना ओ आएगा, ध्यान रखना इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना इसकी फुल फॉर्म में, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर, फिर उसके बाद एस, एस का फुल फॉर्म होती है स्टैंडर्डाइजेशन, स्टैंडर्डाइजेशन होती है। क्या होती है दोस्तों, स्टैंडर्डाइजेशन होती है। तो ISO is the world's largest developer of the voluntary international standard, के जो अंतर्राष्ट्रीय मानक जो होते हैं, चाहे वो ISBN का हो, चाहे ISSN का हो, चाहे CCF का हो, ठीक है ना, तो अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड का जो मानक बनाने की जो है वो क्या है भाई, एक डेवलपर है। तो आईएसओ स्वैच्छिक अंतर्राष्ट्रीय मानकों का विश्व का सबसे बड़ा विकास करता है। कौन है भाई, आईएसओ। तो आईएसओ का हमेशा यही काम होता है कि वो एक किसी भी जो चीज है उसको हमेशा स्टैंडर्ड, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड देने का काम करता है, ठीक है। अब हम आज वेरी इंपॉर्टेंट चीज पढ़ने जा रहे हैं, इसको आप अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लेना, और यहाँ से दो सवाल इंपॉर्टेंट बनेंगे, और यहाँ से जो दो सवाल जिसको ये चीज समझ में आ गई, और यहाँ पर दो सवाल इंपॉर्टेंट बनेंगे, इसलिए अच्छी तरीके से ध्यान रखना। सबको पता होता है ISBN की फुल फॉर्म क्या होती है, ISBN कब आया, ये सारी चीजें, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है ISBN प्रकाशन की निम्नलिखित श्रेणी पर लागू होता है, ठीक है ना भाई। भाई आखिरकार ISBN किसको दिया जाता है, सबको पता है किताब को दिया जाता है, लेकिन किताब के अलावा और कौन-कौन सी चीजें होती है जिसमें ISBN नंबर दे सकते हैं, ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो the ISBN is applicable to the following categories of publication, कि ISBN जो है प्रकाशन की और कौन-कौन सी, भाई किताब प्रकाशित होती है तो किताब के पीछे ISBN नंबर दिया जाता है, लेकिन किताब के अलावा वो कौन-कौन से पब्लिकेशन है, वो कौन-कौन से सोर्स है जहां पर ISBN नंबर दिया जा सकता है दोस्तों, ठीक है। तो पहला चीज ध्यान रखना, ISBN दिया जाता है book of all kinds of, ठीक है ना भाई, सभी प्रकार की किताबें जिसमें पैम्पलेट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना ISBN एक तो दिया जाता है किताब को ISBN दिया जाता है, ISBN नंबर दिया जाता है, और दूसरा ध्यान रखना है पैम्पलेट को भी ISBN नंबर दिया जाता है, और तीसरा ध्यान रखना है मैप्स, मैप यानी मानचित्र, मानचित्र को भी ISBN नंबर दिया जाता है। तो बच्चों के दिमाग में बहुत सारी चीजें रहती है कि उनके दिमाग में इतना ही रहता है कि ISBN नंबर किसको दिया जाता है, तो ध्यान रखना उनके दिमाग में यही रहता है कि ISBN नंबर दिया जाता है सिर्फ किताब को, नहीं, किताब के अलावा ISBN पैम्पलेट को भी दिया जाता है और ISBN नंबर मैप को भी दिया जाता है। तीसरा ISBN number दिया जाता है एजुकेशनल वीडियोस, ध्यान रखना। तो चौथा ध्यान रखना है, एजुकेशनल वीडियोस होता है उसको भी ISBN नंबर दिया जाता है। फिर उसके बाद डिफरेंट एडिशन ऑफ बुक, किताब के किताब का कोई भी अलग एडिशन जारी होता है उसको भी दिया जाता है, चाहे वो एडिशन पेपर बैक हो चाहे हार्ड कवर हो, कोई भी किताब हो, चाहे पेपर बैक हो या हार्ड कवर हो, उसको भी अलग अलग एडिशन। ये चौथा हो गया। तो डिफरेंट एडिशन को भी क्या दिया जाता है, ISBN दिया जाता है। Very important, books on cassettes on CD. अगर कोई किताब कैसेट और सीडी पर अगर कोई किताब है तो भी ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। अगर कैसेट या सीडी पर कोई किताब होती है, बुक्स ऑन कैसेट और सीडी, अगर कोई किताब कैसेट्स में हो या सीडी में हो तो भी उसको ISBN नंबर दिया जाता है ये। और it is also applicable on internet publication. अगर इंटरनेट पब्लिकेशन होता है तो भी उसको क्या दिया जाता है भाई, ISBN नंबर दिया जाता है। तो ध्यान रखना है, बुक के अलावा ध्यान रखना पैम्पलेट, मैप्स, एजुकेशनल वीडियोस जो है, डिफरेंट एडिशन है, cassettes and CD on books, internet publication, तो इन सभी को भी ISBN नंबर दिया जाता है। तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी हमने जो है ISBN का पार्ट वन पढ़ा है, ठीक है ना, और एक दो दिन के बाद ISBN का सेकंड पार्ट आएगा, उसके अंदर हम ISBN के और भी बहुत सारी चीजें हम पढ़ेंगे। ISBN के अंदर पांच भाग होते हैं, उसी तरीके से ध्यान रखना ISBN के अंदर फाइव एलिमेंट्स होते हैं। क्या होता है दोस्तों, जो है ISBN के अंदर जो फाइव एलिमेंट्स होते हैं, इन एलिमेंट्स को कैसे सेपरेट किया जाता है उसके बारे में भी हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे। तो ये आज जो है ये ISBN का पार्ट वन है, और जल्द अगले दो तीन के दो तीन दिन के अंदर ISBN का हम सेकंड पार्ट भी लेकर आएंगे, ठीक है दोस्तों। सेकंड पार्ट के अंदर जो वो काफी थोड़ा बड़ा होगा, सेकंड पार्ट के अंदर हम ISBN के फाइव एलिमेंट्स हैं, उनको सेपरेट कैसे किया जाता, और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और मैंने इस ISBN के दो पार्ट पढ़ाए थे। कितने पार्ट पढ़ाए थे? दो पार्ट पढ़ाऊंगा मैं आपको। पहला पार्ट आज यह समाप्त हो जाता है, तो अभी आज तो हमारा जो ये पार्ट वन है, ठीक है ना, अगले दो दिन के अंदर पार्ट टू आएगा और पार्ट टू आ जाएगा, और दोनों पार्ट वन और दोनों सॉरी ISBN के पार्ट वन और पार्ट टू मिलाकर इस टॉपिक में से कम से कम आपके 50 प्लस क्वेश्चन बनेंगे। कितने बनेंगे? 50 प्लस क्वेश्चन बनेंगे। तो मैं आपको इस टॉपिक के बाद जो है 50 क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है हमारे जो है टेलीग्राम चैनल के अंदर आपको उपलब्ध करा देंगे। इससे क्या होगा, ISBN ISBN के 50 क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है वो हम आपको टेलीग्राम चैनल के उपलब्ध करा देंगे, ठीक है दोस्तों। तो अभी आज पार्ट वन पूरा हुआ है, जल्द हो एक दो दिन के अंदर पार्ट टू भी लेकर आए हैं, आएंगे।
तो जल्दी से आप आंसर दीजिए मेरे साथ साथ, जल्दी से आंसर दीजिए कि which is the second part of ISBN. ISBN का तीसरा भाग कौन सा है? तो ISBN का तीसरा भाग होता है पब्लिशर। ये आपका पहला भाग हो गया EN, दूसरा भाग ये हो गया, तीसरा भाग ये हो गया, चौथा भाग ये हो गया, और पांचवा भाग कौन सा होता है? चेक डिजिट। कौन सा होता है तो भाई? चेक डिजिट आपका पांचवा भाग हो गया। EN में कितने डिजिट होते हैं? EN में तीन अंक होते हैं, ग्रुप में दो अंक होते हैं, पब्लिशर में चार अंक होते हैं, और टाइटल में कितने हो गए? टाइटल में हो गए, टाइटल में तीन अंक हो गए, और चेक डिजिट में कितने हो गए? एक अंक हो गए। तो टोटल आपके ISBN में कितने डिजिट होते हैं? तेरह डिजिट होते हैं। तीन दो पाँच, पाँच और चार नौ, नौ तीन बारह, बारह और तेरह। तो ध्यान रखना आपका ऐसा सवाल पूछा जाता है। तो तीसरा भाग कौन सा है दोस्तों? पब्लिशर है। कौन सा है दोस्तों? पब्लिशर है। जल्दी से अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। When was the fourth edition of ISBN published? ISBN का चौथा संस्करण कब प्रकाशित हुआ था? तो आपको पता है कि ISBN के अंदर पांच एडिशन है। ISBN के अंदर कितने एडिशन है? पांच। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो पहला एडिशन कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ सत्तर में। दूसरा कब हुआ था? उन्नीस सौ अठहत्तर में। तीसरा कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। और चौथा एडिशन कब आया था? दो हज़ार पाँच। और पांचवा एडिशन कब आया था? दो हज़ार सत्रह। तो यहाँ पर इन्होंने कौन सा पूछा है? चौथा एडिशन। तो चौथा एडिशन कब आया था? दो हज़ार पाँच आया था। अगर आपने सही ढंग से अगर इसको नोट्स बनाकर आप पढ़ लोगे ना, एक भी सवाल आपका गलत नहीं होगा। ISBN के प्रैक्टिस के लिए मैंने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाया है, उसमें 50 में से करीबन 25 क्वेश्चन वो है जो प्रीवियस ईयर के पेपर में भी आ चुके हैं। इससे क्या होता है, एक कॉन्फिडेंस क्रिएट होता है कि हाँ हमें कितना समझ में आ रहा है। अगला क्वेश्चन है, when did the ISBN started in India? कि भारत में ISBN कब शुरू हुआ था? तो भारत में ISBN शुरू हुआ था आपके उन्नीस सौ पिचासी में। और भारत में ISBN किसके द्वारा दिया जा रहा है? दिया जा रहा है राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, मोहन राय नेशनल एजेंसी के द्वारा, नेशनल एजेंसी के द्वारा दिया जा रहा है। तो राजा राम मोहन राय जो नेशनल एजेंसी है, इसका जो ऑफिस है, तो वर्तमान में इसका जो ऑफिस कहाँ पर है? वर्तमान में इसका ऑफिस है न्यू दिल्ली के अंदर। कहाँ पर है भाई? न्यू दिल्ली के अंदर है। और ये ऑफिस न्यू दिल्ली के अंदर कब से है भाई? सिंस 2011 से। कब से है? 2011 से। Actually Raja Ram Mohan Roy national agency पहले कलकत्ता में थी। कहाँ थी दोस्तों? पहले कलकत्ता में थी। तो लेकिन राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी जो है कलकत्ता से, कलकत्ता से नई दिल्ली में स्थानांतरित हुआ था। तो कलकत्ता से नई दिल्ली में कब कब से कब स्थानांतरण हुआ था? 2011 में। तो 2011 में ISBN का जो एलोकेशन ऑफिस है कलकत्ता से दिल्ली में लाया गया था। तो वर्तमान में ध्यान रखना ISBN का जो ये नेशनल एजेंसी है राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी वर्तमान में कहाँ पर है? नई दिल्ली के अंदर है और नई दिल्ली के अंदर कलकत्ता से नई दिल्ली 2011 में लाया गया था। Who is called as the father of ISBN? ठीक है ना, ISBN के फादर किसे कहा जाता है? तो ISBN के फादर कहा जाता है डेविड विटाकर को। किसे कहा जाता है दोस्तों? डेविड विटाकर को ISBN का फादर कहा जाता है। किसे कहा जाता है भाई? ISBN का फादर किसे कहा जाता है? डेविड विटाकर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? डेविड विटाकर को ISBN का फादर कहा जाता है। ISBN was introduced by ISO। ISBN को किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? ISO के द्वारा। लेकिन कब किया गया था? 1970 में। कब किया गया था? ISBN को 1970 में इंट्रोड्यूस किया गया था। कब किया गया था भाई? 1970 में इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है, अब अगला जो सवाल है दोस्तों कि ISBN was introduced by, अब सबको पता है कि ISBN को इंट्रोड्यूस किया गया किसके द्वारा भाई? ISO के द्वारा। तो ISO की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। क्या होता है भाई? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, ये जो ध्यान रखना। फिर उसके बाद हम बात करते हैं ISO was published as international standard. ISO को जो है, सॉरी ISBN को अंतर्राष्ट्रीय मानक के रूप में प्रकाशित किया गया। तो ISBN को अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? ISBN का अंतर्राष्ट्रीय मानक है ISO 2108। क्या है दोस्तों? ISO 2108 है, ये आपके अंतर्राष्ट्रीय मानक है, ध्यान रखना ISBN का। और ये किसका है पता? ये आपके ISSN का है, ध्यान रखना, बत्तीस संतानवे ISSN का है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है Raja Ram Mohan Roy national agency for ISBN located. ये KVS 2018 के अंदर सवाल आया था कि Raja Ram Mohan Roy national agency ISBN कहां पर है। तो बच्चों ने क्या किया था, जैसे ही राजा राम मोहन राय पढ़ा सब लोगों ने कलकत्ता ऑप्शन करके आए थे। लेकिन यहाँ पर क्या पूछा है कि Raja Ram Mohan Roy national agency for ISBN, तो ISBN की ध्यान रखना है वो कहाँ पर स्थित है, ये दिल्ली है। और दिल्ली, कलकत्ता से दिल्ली कब शिफ्ट हो गया तो ऑफिस 2011 में, कलकत्ता से दिल्ली जो है 2011 में शिफ्ट हो गया था। How many parts are there in 13 digit ISBN, ये आया था KVS 2015 में कि 13 अंकों के ISBN number में कितने भाग होते हैं। तो कितने भाग होते हैं दोस्तों? 5 भाग होते हैं, अभी मैंने बताया था आपको कितने भाग होते हैं, 5 भाग होते हैं। International ISBN agency is located at, अंतर्राष्ट्रीय ISBN की एजेंसी कहां पर है? तो अंतर्राष्ट्रीय ISBN की जो एजेंसी है वो कहाँ पर है भाई? लंदन में है। और इस इंटरनेशनल एजेंसी को किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? इस एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय ISBN की जो अंतर्राष्ट्रीय जो एजेंसी है इसको अपॉइंट किया गया था ISO के द्वारा। कहाँ पर है भाई? लंदन में। The latest edition of ISBN standard ISO इक्कीस जीरो आठ। तो लेटेस्ट एडिशन कब आया था? तो ध्यान रखना पांचवा ISBN का जो नवीनतम या पांचवा एडिशन 2017 में प्रकाशित हुआ था। ISBN में शामिल है, तो ISBN में कितने डिजिट शामिल है भाई? तेरह, तेरह डिजिट शामिल है ISBN के अंदर। ISBN का फुल फॉर्म क्या है? तो ध्यान रखना ISBN का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर। क्या है दोस्तों? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर है। ISBN में अब अंकों की संख्या है, तो वर्तमान में कितने अंक हैं भाई? तेरह डिजिट है। ये आपके 2016 के अंदर भी आया था राजस्थान ग्रेड फर्स्ट में, ठीक है। ISBN में तेरह अंक होते हैं। अब तेरह अंक कब से थे भाई? एक जनवरी दो हजार तेरह, एक जनवरी दो हजार सात से ISBN में तेरह अंक शुरू हो गए थे। भारत में ISBN के लिए कौन जिम्मेदार है? तो भारत में ISBN किसके द्वारा दिया जाता है? राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी। और कब से दिया जा रहा है? नाइनटीन, नाइनटीन एटी फाइव से दिया जा रहा है। भारत में किस स्थान से पुस्तकों को ISBN दिया जाता है? तो भारत में किस स्थान से दिया जाता है दोस्तों? न्यू दिल्ली से दिया जाता है। ये महाराष्ट्र सेट में आया था सवाल, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से किस प्रकाशन के लिए ISBN की आवश्यकता नहीं होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप कि which of the following publication does not require ISBN। इसमें से कौन सा ऐसा पब्लिकेशन है जिसमें ISBN की जरूरत नहीं होती है? तो ध्यान रखना है, एक तो डायरी में जरूरत नहीं होती है, एजुकेशनल वीडियोस में होती है, मैंने पढ़ाया था, बुक्स ऑन सीडी में होती है, कैलेंडर में जरूरत नहीं होती है। तो ए और डी, तो ए और डी का मतलब ये रहा आपके, ठीक है ना भाई। तो एक पहला आंसर हो जाएगा। तो डायरीज और कैलेंडर्स में ISBN की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस प्रकाशन के लिए ISBN की आवश्यकता नहीं होती है? Which of the following publication does not require ISBN? कौन सी पब्लिकेशन में ISBN की जरूरत नहीं होती है? मैप में होती है, मैंने पढ़ाया था आपको, बुक्स ऑन सीडीएस में होती है, पैम्पलेट्स में होती है, लेकिन सी में, सी में नहीं होती है, ध्यान रखना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Only C is correct answer. क्या है? Only C is correct answer. ठीक है दोस्तों, तो आपका जो ये ISBN का जो पार्ट वन है ये यहाँ पर आपका समाप्त होता है। अगले एक दो दिन के अंदर ISBN का जो हम पार्ट टू लेकर आएंगे, ठीक है ना। तो पार्ट टू के अंदर भी अभी ये 19 क्वेश्चन है, पार्ट टू के अंदर करीबन 31 क्वेश्चन और बनेंगे। तो 19 और 31 करीबन 50 क्वेश्चन की जो प्रैक्टिस सेट है जो आपको हमारे कहाँ पर मिलेगी भाई, जो है टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएंगी। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि डाउनलोड ऐप, ठीक है, डाउनलोड ऐप, आप हमारा ऐप को डाउनलोड कीजिए। आपको कहाँ जाना है, प्ले स्टोर में जाना है, फ़ोन के, आपके मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर में जाइए और वहाँ जाकर आप लिखिए ऑनलाइन स्कूल इंडिया। क्या लिखिए दोस्तों, ऑनलाइन स्कूल इंडिया। आप ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए, ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को, ये हमारा ऐप का नाम है। आप इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। इस ऐप के अंदर बहुत सारे डेमो वीडियोस हैं, आप डेमो वीडियोस को भी देख सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना, डेमो वीडियोस को देख सकते हैं। और हमने बिहार का जो कोर्स है, bihar librarian का जो कोर्स है वो हमने शुरू कर दिया है दोस्तों। bihar librarian का जो कोर्स वो हमने शुरू कर दिया है। उस कोर्स की फीस है सिर्फ नौ जो है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, ध्यान रखना, एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। ये अभी आपका जो है फिफ्टी परसेंट ऑफर चल रहा है, ध्यान रखना। तो आपके bihar librarian के जो ये जो कोर्स है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, सिर्फ उन्नीस सौ निन्यानवे में आपका जो bihar librarian का जो कंप्लीट कोर्स मिलेगा। इसके अंदर ध्यान रखना क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले कोई भी टॉपिक है उस टॉपिक का वीडियो है, उसी वीडियो के नीचे क्या है दोस्तों, पीडीएफ है, और उसी पीडीएफ के नीचे उसी टॉपिक का क्या है दोस्तों, टेस्ट सीरीज भी है। सबसे पहले वीडियो, वीडियो के नीचे पीडीएफ और पीडीएफ के नीचे क्या है दोस्तों, टेस्ट सीरीज भी है। ताकि सबसे पहले विद्यार्थियों को क्या करना है, पीडीएफ से क्या बनाना है, नोट्स बनाना है आपको, ठीक है ना। सबसे पहले नोट्स बनाइए और पीडीएफ के अंदर जो जो कंटेंट है वो कंटेंट इस बार हमने बाईलिंगुअल दिया है। हिंदी मीडियम का स्टूडेंट भी पढ़ सकता है और इंग्लिश मीडियम का भी स्टूडेंट पढ़ सकता है। तो नोट्स बनाइए, नोट्स बनाने के बाद आराम से इस वीडियो को देखिए, देखने के बाद रिवीजन कीजिए और रिवीजन करने के बाद आप आराम से टेस्ट दीजिए और टेस्ट देने के बाद आपको एक अलग ही फीलिंग आएगी, एक अलग ही कॉन्फिडेंस आएगा और आपको ये पता चल जाएगा कि मैं लाइब्रेरियन बन सकता हूं या नहीं बन सकता हूं। क्योंकि आप पहले नोट्स बनाओगे, नोट्स बनाओगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट याद होगा। जब फिर उसके बाद नोट्स बनाने के बाद आप मेरा वीडियो देखोगे तो आपको फोर्टी परसेंट और याद हो जाएगा। तो ट्वेंटी और फोर्टी कितने हो गए, सिक्सटी परसेंट। फिर उसके बाद आप रिवीजन करोगे तो ट्वेंटी परसेंट और याद हो जाएगा, सिक्सटी और ट्वेंटी कितना हो गया, एट्टी परसेंट। फिर उसके बाद रिवीजन करने के बाद जब आप टेस्ट दोगे तो आपको पूरा टॉपिक हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा और आपको अंतरात्मा से एक आवाज आएगी कि हाँ अब मैं librarian बनने की स्थिति में हूँ और अब मैं librarian बन सकता हूँ। तो ये आपका प्रोसेस है, यही सिलेक्शन का आधार है, इसके अलावा कोई सिलेक्शन का आधार नहीं है। मैं ये कभी नहीं कहता हूँ कि जो है मैं पढ़ाऊंगा तो आप सिलेक्शन हो जाएंगे। मैं आज भी उस चीज़ में विश्वास करता हूँ, मेरा मार्गदर्शन, आपकी मेहनत और बराबर इक्वल टू आपकी सफलता, यही सफलता का आधार है, ध्यान रखना, ठीक है ना। मैं आपको गाइड कर सकता हूं कि इस टॉपिक को कैसे पढ़ा जाए, इस टॉपिक को कैसे पढ़ना है, इस टॉपिक की थ्योरी को कैसे समझना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कैसे हैं। तो मैं आपको एक थाली परोस रहा हूं, बस आपको सिर्फ केवल वहां से वो खाना उठा के खाना है, बस मुंह में अपन को खाना है, बस ये चीज़ है ना। अब उसको कैसे खाते हो वो आपके निर्भर करता है, ठीक है दोस्तों। और मैं bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि आपकी नियमावली बन चुकी है और नियमावली अब जल्द बन चुकी है, वो इस महीने के अंतिम सप्ताह या जून के मई फर्स्ट वीक में आपकी नियमावली आ जाएगी और नियमावली में आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और जो विद्यार्थी bihar librarian को सिलेबस को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित है, मैं उनको कहना चाहता हूं कि आपको जो मैं पढ़ा रहा हूं वो आपका सिलेबस के आधार ही पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आपका सिलेबस का आधार है बिलिप, BLIS। तो बिलीप के अंदर जो जो टॉपिक है वो टॉपिक मैं आपको कंपटीशन लेवल के हिसाब से आपको पढ़ा रहा हूं, ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो अभी अभी हमारा रिकॉर्डेड क्लासेस है और जैसे ही वैकेंसी आएगी उसके बाद हम लाइव कोर्स शुरू कर दीजिए। इतना अच्छा कंटेंट आपको और कहीं नहीं मिलेगा, इसलिए आप हमारे इस क्लास को अच्छी तरीके से लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और ये आज ISBN का पार्ट वन था, अगले एक दो दिन के अंदर इसी यूट्यूब चैनल पर हम पार्ट टू लेकर आएंगे ताकि आपको ये टॉपिक अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। साथ साथ नोट्स बनाइए, नोट्स बनाने के बाद जो है रिवीजन कीजिए, टेस्ट दीजिए, इसी यही सफलता का आपका आधार है। और आप सभी को धन्यवाद, आप सभी ने हमारे इस चैनल को लाइक किया, सब्सक्राइब किया और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया। इसी तरीके से आप मेरे साथ जो इसी प्रकार से स्नेह बनाए रखें ताकि आपको LIBRARY SCIENCE की जो है छोटी मोटी जो अपडेट है, छोटी मोटी जो सूचनाएं हैं, छोटी मोटी जो न्यूज़ है वो आपको जो है जल्द उपलब्ध कराते रहेंगे, ठीक है। और अधिक जानकारी के लिए आप कभी भी इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, eight nine four nine double nine two three six one, ठीक है ना। इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, ठीक है, thank you.